सीतापुर में एक वीडियो खूब वायरल हो रहा है। दरअसल जिला अस्पताल में एक पिता बेटे के शव को लेकर जाने के लिए एंबुलेंस चालक से फरियाद करता रहा। एंबुलेंस चालक ने 10 मिनट में आने की बात कही, लेकिन वो डेढ़ घंटे बाद भी मौके पर नहीं पहुंचा, जिसके बाद पिता खुद ही शव को बाइक पर रखकर चला गया। अब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। संभल में पुलिस ने 15 दिन पहले हुए हत्याकांड का खुलासा कर दिया है। बता दें कि 11 मई को थाना असमोली इलाके के हीरापुर गांव में निवासी टेक्नीशियन की मौत का मामला सामने आया था और परिजनों ने चार अज्ञात व्यक्तियों के खिलाफ घर में घुसकर हत्या करने का आरोप लगाया था। पुलिस जांच में पता चला है कि मृतक शराब पीने का आदी था और वारदात वाले दिन भी वो शराब पीकर आया था, जिसके बाद वो अपने छोटे भाई की पत्नी के साथ छेड़छाड़ करने लगा। जब परिजनों ने विरोध किया तो उसने तमंचा तान दिया, जिसके बाद छीना झपटी में गोली दिनेश को लग गई। वहीं परिजनों ने डर के कारण अज्ञात के खिलाफ हत्या की रिपोर्ट दर्ज करवाई थी। यूपी के चंदौली में लोगों तक सुविधाएं पहुंचाने के लिए सरकार तमाम योजनाएं चला रही है। इसी कड़ी में केंद्र सरकार की इस महीने से संचालित निःशुल्क खाद्यान्न वितरण योजना का शुभारंभ चंदौली के चकिया में विधायक शारदा प्रसाद ने किया और कार्ड धारकों के बीच निःशुल्क खाद्य सामग्री बांटी गई। फिरोजाबाद में दिन दहाड़े महिला से चेन स्नैचिंग का मामला सामने आया है। इस घटना से इलाके में सनसनी फैल गई। मामला शिकोहाबाद नगर पालिका के सामने का है। तीन बाइक सवार बदमाशों ने महिला के गले से चेन खींची और वारदात को अंजाम देकर मौके से फरार हो गए। पीड़ित ने मामले की शिकायत थाने में दर्ज की है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। संभल में कालाबाजारी करने वालों की अब खैर नहीं है। पुलिस ने दवाओं, ऑक्सीजन और अन्य सामानों की कालाबाजारी करने वालों पर नकेल कसनी शुरू कर दी है, जिसे लेकर शहरी और ग्रामीण इलाकों में होर्डिंग्स और पॉम्पलेट लगाकर लोगों को जागरूक किया जा रहा है। लोग डायल 112 पर कालाबाजारी करने वाले लोगों की शिकायत कर रहे हैं। संभल में एक ईओ पर गंभीर आरोप लगा है। मामला गुन्नौर तहसील की नगर पंचायत बबराला का है। जानकारी के मुताबिक पंचायत के ईओ शिवलाल राम ने 12 मई को पीएफएमएस से उत्तराखंड की एक फर्म को बीस लाख तीस हजार के पेमेंट का पीएफएमएस दिया, लेकिन फाइल सामने आने के बाद चेयरमैन ने दस्तखत करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि 20 लाख की कोई दवा पंचायत में खरीद कर नहीं मंगाई गई, स्टॉक रजिस्टर में भी दवा नहीं आई है और संबंधित पंचायत कर्मियों ने दवा की खरीद से इनकार कर दिया है। जिसके बाद चेयरमैन ने मामले की शिकायत डीएम से की है। वहीं मामला तूल पकड़ने के बाद ईओ संभल से नदारद है।
कोरोना के बीच संभल में प्रशासन की बहुत बड़ी लापरवाही सामने आई है। एक और जहां सरकार कोरोना को रोकने के लिए लगातार कोरोना कर्फ्यू को आगे बढ़ा रही है, वहीं पुलिस की मौजूदगी में गंगा घाट पर हजारों की भीड़ मेले में उमड़ी। ये तस्वीरें बबराला गंगा घाट की हैं। गंगा स्नान को लोग उमड़े हैं। घाट पर बड़ा मेला भी लगा है। चाट पकौड़ी, जलेबी, चूरन चटनी, अचार, बिसात खाना यहां तक कि बेरोक टोक कर यहां पर बेची जा रही है। जबकि शहर कस्बे में घर से बाहर निकलने पर पुलिस का डंडा और चालान दोनों चलते हैं। कन्नौज से हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां शादी की रस्में अदा करने के बाद दुल्हा फरार हो गया। मामला गुरसहायगंज कोतवाली के खाड़े देवर गांव का है। आरोप है कि दहेज की मांग पूरी न होने पर दूल्हे ने विदाई से पहले ही दुल्हन को छोड़ दिया, जिसके बाद परिजनों ने मामले की शिकायत पुलिस से की है। फर्रुखाबाद में अवैध तरीके से गर्भपात की जानकारी मिलने पर एसडीएम मौके पर पहुंचे। मामला कायमगंज कोतवाली के सीएचसी के सरकारी क्वार्टर का बताया जा रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक एएनएम मंजुल तिवारी अपने क्वार्टर में एक नाबालिग का अवैध तरीके से गर्भपात करा रही थी। मामले की जानकारी मिलने के बाद एसडीएम पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और मौके से नाबालिग और एएनएम को हिरासत में ले लिया। आरोप है कि एएनएम गर्भपात के नाम पर परिजनों से मोटी रकम वसूलती है। मऊ जिले के नौ ब्लॉकों में नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों को वर्चुअल मीटिंग के जरिए शपथ ग्रहण करवाया गया। सरकार द्वारा वैश्विक महामारी कोरोना को देखते हुए नवनिर्वाचित ग्राम प्रधानों का शपथ ग्रहण वर्चुअल तरीके से कराया गया है, जिसके तहत नौ ब्लॉकों में प्रधानों को शपथ ग्रहण करवाया गया। दरअसल बीते दो मई को पंचायत चुनाव का परिणाम आ गया था, लेकिन कोरोना की वजह से शपथ ग्रहण में देरी हो रही थी। अब क्षेत्र के तमाम ग्राम प्रधानों ने वर्चुअल माध्यम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शपथ ली है, जिसके बाद वो अपने गांव में विकास के काम शुरू कर सकेंगे।